जय हिंद दोस्तों, SSC GD 2024 की नई वाली भर्ती का फाइनली फॉर्म अप्लाई खत्म हो चुका है और अप्रॉक्स 45 लाख बच्चों ने फॉर्म अप्लाई किया है और बहुत सारे बच्चों ने फॉर्म अप्लाई टाइम बहुत सारी गलतियां की हैं। बहुत सारे ऐसे ही बच्चे जिन्होंने फॉर्म अप्लाई के टाइम मम्मी का नाम, पापा का नाम, अपना नाम गलती कर दिया है। अब then दोस्तों अगर अभी आप इसे करेक्शन नहीं करोगे, देखिए करेक्शन का डेट है चार से लेकर छह तारीख के भीतर, ये चार से लेकर छह तारीख के भीतर आप करेक्शन नहीं करोगे और आपने बहुत सारी मेजर गलती कर दी है तो आपको दो जगह प्रॉब्लम हो सकता है। या तो आपका एसएससी फॉर्म रिजेक्ट कर देगा और या तो आप जब एसएससी आपका फॉर्म एक्सेप्ट भी कर ले तो जब आप डीबी के लिए जाओगे, डिटेल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो वहां पे आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है। इसीलिए चार से लेकर छह तारीख बहुत इंपॉर्टेंट है। अभी दोस्तों क्या है ना कि आपका करेक्शन विंडो भी ओपन हो चुका है। आप कैसे करेक्शन करना है मैं आपको बताता हूँ, बहुत ईजी है, कोई भी दिक्कत नहीं। आपका सबसे पहले अपने आईडी को लॉगिन करना है और जैसे आप आईडी लॉगिन करोगे तो आपको इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे क्या है दोस्तों, प्रिंट, पेमेंट सब ऑप्शन दिखेगा। तो यहाँ पे आपको कुछ नहीं करना, चुपचाप यहाँ पे जो रीअप्लाई का ऑप्शन दिखा रहा है, शायद और थोड़ा मैं जूम करता हूँ आपको अच्छे से दिख जाएगा। तो यहाँ पे दोस्तों रीअप्लाई का ऑप्शन दिखा रहा है, यहाँ पे चुपचाप जिसको भी करेक्शन करना है फॉर्म में, रीअप्लाई में चुपचाप यहाँ पे क्लिक कर देना है। जैसे आप रीअप्लाई में क्लिक करोगे तो क्या है, देखिए अभी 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 जस्ट ओपन हुआ है, फिर भी देख सकते हैं सर्वर है कितना प्रॉब्लम है, नेट कितना स्लो चल रहा है, बट ये बहुत जल्दी खुल जाएगा। तो यहाँ पे थोड़ा सा नेट का इशू है, इसके चक्कर में थोड़ा लेट हो रहा है, बट ये देखिए ये खुल गया। जैसे ये खुला तो यहाँ पे दोस्तों क्या आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, नाम, ठीक है, और दोस्तों यहाँ पे दिखाया कंटेंट not verified, मतलब एसएससी ने अभी तक वेरीफाई नहीं किया। यहाँ पे सब इंस्ट्रक्शन वगैरह दिया गया है कि आप कैसे इसको करेक्शन कर सकते हो। यहाँ पे साफ साफ बताया कि चार से लेकर छह तारीख तक दोस्तों ये करेक्शन होगा, ठीक है, और रात का दोस्तों आपके ग्यारह पीएम तक ये हो पाएगा, नहीं तो नहीं हो पाएगा। Then दोस्तों इसमें आपको करेक्शन करने के लिए दो सौ रुपया से लेके आपका पाँच सौ रुपये तक देने पड़ेगा। अगर फर्स्ट टाइम आप इसको करेक्शन करोगे तो आपको दो सौ रुपये देने पड़ेंगे और अगर सेकंड टाइम इसको आप करेक्शन करोगे तो आपको पाँच सौ रुपये फीस यहाँ पे देने पड़ेंगे एसएससी को। तब दोस्तों आप इसको करेक्शन कर पाओगे, फ्री ऑफ कॉस्ट आप करेक्शन नहीं कर पाओगे। तो अगर आपने फॉर्म अप्लाई टाइम गलती किया है, पहली बार इसको ठीक करोगे दो सौ रुपये लगेंगे और दूसरी बार ठीक करोगे तो पाँच सौ रुपये का चार्ज लगने वाला है। एसएससी ने खुद यहाँ पे मेंशन किया, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब यहाँ पे कुछ नहीं करना है, चुपचाप यहाँ पे रीअप्लाई का ऑप्शन दिख रहा है, यहाँ पे आपको रीअप्लाई का ऑप्शन में क्लिक कर देना है। यह इस टाइप का आपको इंटरफेस दिखाई देगा। यहाँ पे आपको साफ साफ बता रहा है कि फर्स्ट टाइम अगर आप इसको करेक्शन कर रहे हो तो आपको दो सौ रुपये का चार्ज लगेगा। चुपचाप यहाँ पे आपको यस क्लिक कर देना है। जैसे आप यस करोगे तो ये आपका आ गया करेक्शन विंडो। अब आपको जो भी यहाँ पे सही करना है वो आप सही कर सकते हो, अपना मम्मी का नाम, पापा का नाम, अपना नाम, डेट ऑफ बर्थ, एज, ठीक है, height, education qualification, post preference, आपका एनसी सर्टिफिकेट, मतलब जितना भी आपने फॉर्म में अप्लाई किया है, जो भी आपने गलती किया है, सारा गलती आप सही कर सकते हो। अब दोस्तों कौन कौन सी ऐसी मेजर गलती है जहां पे 90% फॉर्म रिजेक्ट हो जाते हैं, वो बताने से पहले एक चीज और बता दूं। अभी एसएससी जीडी का एग्जाम के लिए मात्र 45 दिन बचा हुआ है। बहुत सारे बच्चे भैया अभी के टाइम पे क्या कर रहे हैं कि चुपचाप जाके ऑनलाइन इधर उधर से खाली पढ़ाई कर रहे हैं। मैं बता दूं पढ़ाई के साथ अभी प्रैक्टिस सेट मारना आपके लिए बहुत जरूरी है। और प्रैक्टिस सेट के लिए बहुत बच्चे मुझे बुक के बारे में पूछ रहे हैं, तो मैं आपको बताऊं प्रैक्टिस सेट के लिए one of the best book रहने वाली है किरण पब्लिकेशन का ये प्रैक्टिस सेट, जिसमें आपको अप्रॉक्स दोस्तों नहीं भी तो पचास प्रैक्टिस सेट मिलने वाले हैं, ठीक है। और ये जो आपके प्रैक्टिस सेट, ये भी आपके प्रीवियस क्वेश्चन के पैटर्न के ऊपर ही बनाया गया है।
और ये आपको पूरा पूरी सेक्शन में मदद कर देगा। और इसमें क्या है दोस्तों, आपको मैथ, रीजनिंग, जीके, जीएस सभी के दोस्तों जो क्वेश्चन मिलेंगे वो पूरा प्रीवियस ईयर के पैटर्न के ऊपर बनाया गया है और प्रैक्टिस सेट आपके वन ऑफ द बेस्ट रहने वाले, क्योंकि बिना प्रैक्टिस सेट के अभी नौकरी नहीं होगा, आप सबको पता है लास्ट टाइम बचा हुआ है, तो प्रैक्टिस सेट हमें मारना बहुत जरूरी है। और किरण पब्लिकेशन का जो प्रैक्टिस सेट है ये आपके हिंदी और इंग्लिश दोनों सेगमेंट में आ जाता है। आपको जिससे दोस्तों लेना है आप लेके प्रैक्टिस सेट मार सकते हो और अपने स्कोर देख सकते हो कि आपका कितना स्कोर आ रहा है। तो ये क्या है ना, प्रैक्टिस सेट मारने से क्वेश्चन का पैटर्न का नॉलेज भी होता है और सेशन में भी आसानी होती है। तो ये दोनों को अपने सिस्टम में पूरी पूरी सहायता कर देगी। और प्रैक्टिस सेट किरण पब्लिकेशन की वन ऑफ द बेस्ट रहती है, आप सबको पता है। प्रैक्टिस सेट हो चाहे इनके सॉल्व पेपर हो, पूरा दोस्तों वहीं से क्वेश्चन ज्यादातर फंसते हैं, चाहे आपने कोई भी एग्जाम देते हो तो वो वन ऑफ द बेस्ट रहती है। तो दोनों में पूरी पूरी सहायता कर देगी। इसे आप ऑनलाइन परचेस कर सकते हो, ऑफलाइन परचेस कर सकते हो। देन दोस्तों हम लोग आते हैं यहाँ पे अपने फॉर्म के ऊपर। तो यहाँ पे देख सकते हैं मॉडिफिकेशन के लिए आप कुछ भी यहाँ पे मॉडिफाई कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। अब दोस्तों जो आपके डीवी में रिजेक्शन होता है वो कौन कौन चीज में रिजेक्ट किया जाता है, देखिए यहाँ पे ना आपने अगर तीन गलती की होगी तो आपको एसएससी ही रिजेक्ट कर देगा फॉर्म। अब वो तीन गलती क्या है, तो मैं आपको तीन गलती बताता हूँ जो मेजर गलती जिसमें आपका एसएससी फॉर्म रिजेक्ट करता है। बाद बाकी और कोई करे ना करे, लेकिन एसएससी ही फॉर्म रिजेक्ट कर देता है ये तीन गलती में। अब ये तीन गलती क्या है, सबसे पहला है फोटोग्राफ। अगर आपने फोटो पुराना अपलोड किया है तो देखिए एसएससी खुद आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगा और डीवी तक जाने का भी जरूरत नहीं है। अगर आपने फोटो पुराना अपलोड किया है तो एसएससी ही आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगा। सिग्नेचर अगर आपने उल्टा अपलोड किया होगा, सीधा अपलोड नहीं किया होगा, सिग्नेचर बहुत छोटा अपलोड किया होगा, क्लियरली आपका जो सिग्नेचर में जैसा लिखा वो नहीं दिख रहा होगा, तो एसएससी आपके फॉर्म रिजेक्ट कर देगा। और तीसरा पेमेंट, पेमेंट के टाइम अगर आपका कुछ इशू हुआ है, पेमेंट आपने सही से नहीं किया, तो ये तीन कारण बस एसएससी 90% फॉर्म रिजेक्ट करता है, ठीक है, 90% यही तीन कारण से ही एसएससी फॉर्म रिजेक्ट करता है। ऐसा नहीं कि पापा मम्मी का नाम आप गलत कर दोगे तो एसएससी आपका फॉर्म रिजेक्ट कर देगा, नहीं, उसमें आपका फॉर्म एसएससी रिजेक्ट नहीं करता है, उसमें एसएससी का कोई भी रोल नहीं। उसमें आपका आपका रोल आता है जानते हैं, जब आप डीवी के लिए जाओगे, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, तो वहां पे भैया वहां पे जो डॉक्यूमेंट वेरीफाई करते हैं ना, वो देखेंगे कि फॉर्म में अलग नाम है, मैट्रिक सर्टिफिकेट में अलग नाम है, प्लस टू में अलग नाम है, तो उस टाइम उनके हाथ में होता है कि आपको रिजेक्ट करेंगे कि एक्सेप्ट करेंगे, तो वो उनके हाथ में चल जाता है। तो इसीलिए उस चीज का आपको टेंशन लेना पड़ेगा कि हाँ अब वो उनके हाथ में चल जा रहा है तो वो जो चाहे वो कर सकते हैं। तो इसके लिए थोड़ा सा स्मार्ट रहना है और अभी से ही सही कर लेना है। रिस्क क्यों लेना है मेरे दोस्त, यहाँ पे आप क्या नहीं कर सकते हो, अपना एप्लीकेशन स्टेटस देख सकते हो, ठीक है, कि आपने कैसा क्या क्या फॉर्म भरा था, क्या था, आप यहाँ पे एप्लीकेशन स्टेटस, ठीक है, मॉडिफाई रजिस्ट्रेशन आप यहाँ पे कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। और यहाँ पे जो भी आपको, आपको फॉर्म अप्लाई टाइम जो भी गलती है उसको आप करेक्शन कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और फर्स्ट टाइम दो सौ रुपये लग रहे हैं, दो सौ रुपये अपनी जिंदगी से ज्यादा इंपॉर्टेंट तो नहीं है ना मेरे भाई, मात्र दो सौ रुपये में ये सब कुछ सही हो जाएगा। तो इसको दो सौ रुपये खर्चा करके इसको सब करेक्शन कर लेना है और रिस्क बिल्कुल भी नहीं लेना है। और इसी टाइप का करेक्शन वीडियो में करेक्शन करना है, आप आराम से करेक्शन कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। और हर कोई खुद भी करेक्शन कर सकता है, फोन में आप खुद लॉगिन करके करेक्शन कर सकते हो, कोई भी दिक्कत नहीं है। सो करेक्शन कर लेना। और बहुत ज्यादा प्रॉब्लम होता है ना, तो क्या होता है कि अगर आपने मूल निवास प्रमाण पत्र में जैसे डोमिसाइल जिसका होता है, आप ये बिहार के रहने वाले हो, आपने आसाम भर दिया, आंध्र प्रदेश भर दिया, वहां पे आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट है नहीं, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट है भी तो आपका और कोई डॉक्यूमेंट वहां का है नहीं, तो उस टाइम पे इशू होते हैं, बहुत सारे बच्चों को रिजेक्ट कर दिया जाता है और कुछ बच्चे तो फ्रॉड केस में जेल भी जाते हैं।
तो उस चीज़ से हमें बचना है और हमें पूरा दिमाग से काम करना है। तो इस टाइप के होते हैं और इस टाइप के आप करेक्शन विंडो से करेक्शन कर सकते हो। तो रिस्क नहीं लेना है। पापा मम्मी जो भी आपने नाम भरा है वो आपको सही सही भरना है। और देखिए आप मॉडिफिकेशन भी का यहाँ पे क्लिक करोगे तो आपको मॉडिफिकेशन के लिए भी दिखा देगा। ये देख सकते हैं यहाँ पे आपने जो भी गलती की है इसको आप मॉडिफाई कर सकते हो, मतलब सही सही कर सकते हो। तो रिस्क नहीं लेना है। और पूरा पूरी मैं बता दूं, तीन चार चीजें हैं जो कि बहुत ज्यादा देखा जाता है। मम्मी पापा का नाम, आपका नाम, मैट्रिक सर्टिफिकेट में जो आपने नाम जो वगैरह है वो, और then दोस्तों आपका डोमिसाइल सर्टिफिकेट, मूल निवास प्रमाण पत्र, बस इतना ही डॉक्यूमेंट है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट है। बाद बाकी आधार कार्ड, पैन कार्ड है, उतना कोई रोल नहीं है। आधार कार्ड की जगह आप वोटर कार्ड भी दे सकते हो, कोई भी एक आइडेंटिटी प्रूफ आपको वहाँ पे देना पड़ता है। तो वहाँ पे अगर आधार कार्ड में गलती हो, वोटर कार्ड में गलती हो, तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, चल जाता है वो। लेकिन मेजर जो चीज़ है मैट्रिक सर्टिफिकेट और फॉर्म अप्लाई के टाइम मम्मी पापा का नाम सही सही आपको भरना है, डेट ऑफ बर्थ सही देना है, ठीक है, और डोमिसाइल सर्टिफिकेट ओरिजिनल देना है, और कास्ट सर्टिफिकेट जिसका जो एस सी एस टी है वो एस सी अप्लाई करे, जनरल है जनरल से अप्लाई करे, जो ओबीसी ओबीसी अप्लाई करे। क्योंकि अगर आप ओबीसी हो, जनरल में फॉर्म अप्लाई कर दिया है तो कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन जनरल हो अगर दोस्तों आपने ओबीसी फॉर्म अप्लाई कर दिया, आपके पास ओबीसी सर्टिफिकेट है ही नहीं, तो वहाँ पर रिजेक्शन का सामना आपको करना पड़ सकता है, वहाँ पर डायरेक्ट आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और दोस्तों आप एस सी एस टी नहीं हो फिर भी आपने S C S T form apply कर दिया है, तो जब वहाँ पे आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा तो रिजेक्ट कर दिया जाएगा। और हो सकता है कि जब आप फिजिकल देने जाओ तो उसी टाइम भी आपको रिजेक्शन का सामना करना पड़ सकता है। तो ये सब दोस्तों सिलेक्शन बोर्ड के ऊपर रहता है, तो बहुत ज्यादा बच्चों को रिजेक्ट किया जाता है इस सब चीज में। तो ये सबको थोड़ा केयरफुल रहना है। और जीडी में नौकरी आपको लेना है तो मेहनत भी आपको करनी होगी। मात्र पैंतालीस दिन बचा हुआ है, प्रैक्टिस सेट मारो दम की किरण पब्लिकेशन वाला, और अब की बार नौकरी लेना ही लेना है। आप सबके बदले मुझे वर्दी चाहिए। जय हिंद, जय भारत। मैंने आपको सारी जानकारी दे दी है, कुछ भी डाउट रह गया हो मॉडिफिकेशन कैसे करना है इसको लेके तो कमेंट कर सकते हो। जय हिंद, जय भारत। लव you मेरे साहब को, वो भारत माता की जय, वंदे।